दिवाली सिर्फ एक तहवार नहीं है बलकि हिंदू धर में इस तहवार को बड़े ही हर्शों लास के साथ मनाया जाता है कहा जाता है कि दिवाली के दिन मालक्ष्मी लोगों के घरों में प्रवीश करती है जिसके लिए लोग दिवाली के इस खास मौके पर अपने घरों की बहुत अच्छे से साज सजावट करते हैं माता अपने जिस्पी भक्त की भक्ती से सबसे ज़्यादा प्रसन हो जाती है उनके घर दर्शन करने वो जरूर आती है दिवाली के दिन मालक्ष्मी पाताल लोग से धर्ती का ब्रह्मन जरूर करती है चलिए फिर आपको कुछ ऐसे संकेतों के बारे में बता देती है जिने अगर आप पहचान लेंगे तो आपको इस बात की खबर तुरंत हो जाएगी कि मालक्ष्मी आपके घर आ रही है अगर आपको दिवाली के दिन आपके घर में कहीं चुचुंदर दिख जाए तो ये बड़ा ही शुब संकेत माना जाता है तो वहीं मकडी के जाले में अगर आपको अपना नाम बनता हुआ दिखें तो दिवाली के दिने से बड़ा ही शुब माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि ऐसा होने पर मालक्ष्मी आपके घर आने वाली होती है इसी के साथ आपको बता दे मालक्ष्मी का वाहन होने की वज़र से उल्लू का दिखना भी किस इस दिवाली की रात को अगर कहीं दिवार पर आपको छिपकली दोड़ती ही दिख जाए तो इसको भी एक अच्छा शगुण माना जाता है तो वहीं दिवाली की रात अगर आपको कोई बिल्ली दिख जाए या फिर वो बिल्ली आपकी छत पर मल का त्याग कर जाए तो ये बड़ा ही शुब संकेत माना जाता है दिवाली के दिन किसी भी जगा से अंचाहा धन मिलना भी ये बताता है कि धनकी देवी मालक्षमी आपके घर पहुँच चुकी है इसी के साथ आपको बता दे कि दिवाली के दिन एक दूसरे को उपहार देने का भी विवाज है जो कि बड़ा ही शुब माना जाता है नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्छोल से आर्थी की पूंट